आज की वीडियो में एक बहुती जादा कमाल की कार मैं खरीद के लिए क्या चुका हूँ यह है मारूती सुजुकी जिमनी ओफिशल लाइसेंजड मारूती सुजुकी जिमनी आरसी कार है और इसको हम लोग कंप्लीटली रिमोट से चला सकते हैं इसको मैंने 20,000 रुपीज में खरीदाएगा चलो फटावट से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और कराते हैं इसकी फाइट दूसरी कार के साथ आज यह जिमनी की मैं फाइट कराने वाला हूँ मेरी सबसे जादा फेवरेट आरसी महिंदरा थार के साथ और ग्लेशियर आरसी कार के साथ और रस ओवी मिलि यह हम लोगों को जिमनी पर इसके स्पेसिफिकेशन से इसकी चैसिस को कैसे डिजाइन किया गया यह इन्फोमेशन यहां पर दी गई है इसके डोर्स बोनट पीछे की डिक्की हर एक चीज हम लोग ओपन कर सकते हैं चलोगा इस फटाफट से यहां से मैं इसको अनबॉक्स कर देता हूं यह बॉक्स मेरे को काफी जादा सही लगा यार कार को क्यारी करने में बहुत जादा इजी हो जाता है एक और सुजु की जिमनी भी है पुरानी वाली उसके अंदर भी बिलकुल ऐसे ही वाला बॉक्स मिला था ओ माइगाट का कलर देख़ा बिलकुल रियल कार जै तो हमारी जो कार है 1-12 scale model पे बनाई गई यह है इसका remote controller जिना ज्यादा advanced remote मैंने आज तक बिलकुल भी नहीं देखाएगा उपर की तरफ यहाँ पर बहुत सारे settings करने के लिए दिये गए यहाँ पर दो switches मिलते हैं यहाँ पर एक switch है तीन LED indicators यहाँ पर यहाँ पर देख सकते सामने से बिलकुल देखवार सुजुकी जिमनी जैसी grill यहाँ पर देखने को मिलते हैं सुजुकी का logo भी है headlights भी है और यह headlights काम भी करती है proper तरीके से यहाँ पर honeycomb grill भी दी गई है यहाँ बहुत detailing में यह car को बने आ गया जिमनी की बैजिंग यहाँ अब इनके glasses के उपर chances मिर को लग रहे थे तो हटा दिया मैंने इसको यहाँ पर wipers भी दिए गए इसके wheels real rubber के wheels दिए गए और यह official light sensor wheels भी इसके अंदर लगाए गए गए अब इसके doors में open करने वाला हूं doors भी इसके proper तरीके से open और close हो जाते हैं इसके अंदर एक सबसे खास चीज मैं आपको बत से तो यह steering भी turn होती है उसी के साथ में अभी पीछे का door open करते हैं यहाँ पर देख लिए यह seats को भी हम लोग इस तरह से open भी कर सकते हैं और close भी कर सकते हैं यहाँ पर एक और कमाल की चीज देखने को मिलती है यहाँ पर थोड़ा सा space भी दिया गया है इसको भी हम लोग close औ और open कर सकते हैं इस तरीके से पीछे भी बहुत सारी detailing दी गई है जैसे कि यहाँ पर इसके hinges देख सकते हो completely metal के hinges दिये गए रियल वाला वील देखने को मिल जाता है यहाँ पर सुजूगी की बैचिंग है यहाँ पर जिमनी all grip की बैचिंग दी गई है पीछे यहाँ पर tail lights द कर सकते हैं close भी कर सकते हैं और यह बहुत जादा मजबूत भी है सच में इसकी detailing देखकर मैं खुद हैरान रहे गयार तो यह रही RC थार दोनों को side by side मैंने रख दिया है आपको पता हो गयाँ यह थार off road में कितने तगड़ी तरीके से चल सकती है यहाँ पर दोनों के size में द देख सकते हो इसके विल्स थोड़े से हाड है इसके विल्स रियल कार जैसे ही दिखाई देते हैं यह RC थार के अंदर जादा detailing नहीं दी गई है सिर्फ इसके इंडिकेटर्स और lights वगेरा काम करते हैं बाकी इसके अंदर बहुत सारी detailing दी गई है इस वज़े से इसका cost भी ज जादा तगड़ी है चलोगाई सबसे पहले RC जिमनी को चला के देखते हैं यह जिमनी ओफिशल लाइसेंस ड़ोनी के कारण बहुत जादा स्मूथ चल रही है इसका remote मेरे को बहुत जादा ओसम लगए आर क्यूंकि इसके अदर बहुत सारे settings दिये गें बाकी आप इसके lights व बहुत जादा ओसम है और यह कार काफी जादा बलकी भी दिखाई देखिया है अब मैं रेस कराने बाला हूं RC जिमनी वर्सस RC ग्लेशियर ट्रक के बीच में देखते हैं इन दोनों में से कौन जिता है जिमनी का मैंने अभी तग फर्स्ट गेरी डाल के रखा यार इसने तो बहुत आसानी से ग्लेशियर को ओवर्टेक कर लिया है और यह बहुत जादा आगे निकल गई है मेरको निय लगता गाई ग्लेशियर इसको ओवर्टेक कर पाएगा अब रेस कराते हैं RC जिमनी वर्सस RC थार के बीच में देखते हैं कर दोनों में से कौन जिता है RC जिमनी आ खतरना तरीके से ओफ रोड में चल सकती थी पर यहाँ पर पूरी तरीके से गेम चेंज हो चुकी है जिमनी इससे भी तबड़े तरीके से चल रही है क्योंकि इसके अंदर सस्पेंशन बहुत स्मूथ है और ये का हलकी फुलकी होनी के कारण ओफ रोड में बहुत ही ओसुम तरीके से चल रही है यहाँ पर आर्दी थार पूरी कोशिश कर रही है आगे जाने के लिए फिर आर्दी जिमनी यहाँ पर जीत चुकी है ओके अब आफ रोड में रेस कराते हैं मिलिटरी स्पेशल वहिकल वरसस जिमनी के बीच में देखते हैं इस तोनों में से कौन जीता है यह मिलिटरी स्पेशल वहिकल सिर्फ ओफ रोड में चलाने के लिए ही बनाई गई है इसके वील्स काफी जाधा चोड़े है और इसका भी सस्पेंशन काफी जाधा स्मूध है पर मेरे को नहीं लगता है कि यह मिल्टरी वहिकल जीत पाई की जिमनी से क्योंकि जिमनी का वसन बहुत जाधा काम है देखो यह कार बहुत जाधा आके निकल गई है बहुत जाधा उबर खाबर जमीन पे भी और पत्रों में भी यह बहुत आसुम तरीके से चल रही है मैं तो फैन हो गया जिमनी का अब जिमनी की हमने सामने वाली फाइट कराते है गलेशेर ट्रक के साथ देखते हैं दुनों में से खन जिता है जिमनी ने इतनी जोर की टकर लगाई है गलेशेर का बोनट खुल गया है पुरी तरीके से जिमनी इसको धीरे धीरे करके पीछेट है गल रही है आर्सी गलेशेर ट्रक पुरी तरीके से ब्रेक लगा कर इसको रोकने की भी कोशिश कर रहा है फिर भी जिमनी ने इसको हरा दिया है पुश बैक में अब देखते हैं क्या या RC जिमनी मिलिटरी वहिकल को आमने समने वाली फाइट में हरा पाती है यहाँ पे मिलिटरी वहिकल भारी पड़ती भी मेर को लग रही थी जिमनी के उपर पर जिमनी ने इसको जैसे तैसे करके रोक रखा है अब मैंने जिमनी के अंदर सेकंड गेर डाल दिया है सेकंड गेर डालते ही देख वर इसकी पावर बहुत जादा वड़ चुकी है यार इसने तो मिलिटरी स्पेशल वहिकल को भी हरा दिया है पुश बैक में आसानी से रेस में तो दोनों कार्स को बरावर के पॉइंट्स मिलेते हैं अपनी पावर दिखाना और आरसी थार भी कुछ कम है नहीं इसके विल्स काफी जादा चौड़े होने के कारण इसको ग्रिप यहां पर अच्छे से मिल रही है वहीं दूसरी दरफ जिमनी के विल्स धीरे धीरे करके फिसलने लगे है यहां पर आरसी थार धीरे धीरे करके कैच के लिखे जारी है जिमनी को और जिमनी ब्रेक्स भी लगा चुकी है पुरी तरीके से फिर भी यार आरसी थार ने इसको अहरा दिया है थगो फर में इसलिए लोग बोलते हैं गईस थार थार है थार के सामने सब बेकार है यह एक ब्रूडर का ट्रक है मैंने जिमनी के पीछे बान दिया है आने वाले दिनों में मैं इसको completely RC बनाने वाला हूँ इसके अंदर रिमोट वगेरा लगा कर भी चलाने वाला हूँ तो यहां पर देख लो आर एक एक लिटर की मेरे पस दो बोटल मैंने यहां पर रख दी य एक मिल्टन का बोटल है इसको भी रख दिया है सभी बोटल के अंदर पानी भरा हुआ है तो अब देखते हैं क्या हमारी जिमनी इतना धेर सारा वेट खेंच पाईगी या फिर नहीं ओहो जिमनी की पावर देखवार इतना जादा भारी भर कम ट्रकों भी है काफी आसानी स अब देखते हैं और इसके अंदर तो मैंने वाटर बॉटल भी डाल दिये थे भाई में को तो यकीन हो रहे कि जिमनी इतनी ज्यादा पावर फुल अब देखते हैं अब देखते हैं अब देखो यार यहां पे थार ने अपनी पावर बताना चालू कर दिया है थार भी यहां पे बहुत सारा पानी है सबसे पहले ग्लेशियर आर्सी ट्रक को चलाके देखते हैं इसके अंदर से यह चल पाएगा या फिर नहीं ओल्मोस्ट आदा ट्रक पानी के अंदर डूप चुका है देखते हैं यहां से निकलेगा या फिर फस जाएगा ओ माई गोड यह तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ आपको यह चारो आर्सी कार्स में से कौन सी कार अच्छी लेगी चलो भी मैं देदेता हूं शौट आउट पहला नाम है साप्तिक, करमवीर, बुरहान, गीतेश, चंदरशेकर, अब्दुल्ला, समराट, धिरेंदर कुमार, सुधीर, इस वीडियो पर कर दीचे, लाइक, नीचे कर दीचे, कमेंट, बाई बाई दोस्तो